हेलो फ्रेंड, मेरा नाम है Ravi Kumar और आप देख रहे हैं the Ravi technical YouTube channel. दोस्तों आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस चैनल पर और इस video में। दोस्तों आज की इस video में आपको दिखाएंगे, ये जो देख रहे हैं हीट कन्वर्टर है जिसे हम room heater बोलते हैं और ये ब्लोअर की तरह होता है। इसमें क्या होता है, इसमें फ़ैन लगा होता है जो कि हमें गर्म हवा देता है और ये एलिमेंट लगा होता है। तो दोस्तों अगर ये ख़राब हो जाए तो इसको आप कैसे रिपेयर करेंगे और कैसे पता करेंगे कौन सा फॉल्ट है, तो इस video में यही आपको बताया जाएगा। तो video को ध्यान से देखिएगा, पूरा देखिएगा और video में कोई क्वेश्चन कोई क्वेरी होगी तो आप हमें comment करिएगा, उसको मैं ज़रूर आपको बताऊंगा। फ़िलहाल आपको इसकी पूरी wiring के बारे में आपको बता रहा हूँ कि कौन सा वायर कहाँ जुड़ता है और क्या चीज़ की कमी से क्या चीज़ ख़राब होता है, ठीक है। ये सब चीज़ें आपको इस video में बताया जाएगा। तो चलिए video को शुरू करते हैं। तो दोस्तों ये देखिए, ये इस तरह से होता है इसका बॉडी और ये इसका जो है ये ढक्कन है जिसे मैंने निकाल दिया है। अब मैं आपको दिखाता हूँ, इसमें एक फ़ैन लगा होता है जिसको हम इसके पंखड़ी बोलते हैं, ये घूमता है और इसके अंदर एक मोटर लगा होता है। ये मोटर का कॉइल है और इसमें जो है लोहे की पत्ती है और बीच में रोटर और बुश सापट लगा हुआ है जिससे घूमता है। अब इसमें एक पावर केबल होता है जो कि यहाँ से कनेक्ट होता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखेंगे कनेक्टर है और इसमें वायर आकर लगा हुआ है। तो ये जो केबल है इसमें तीन वायर है, एक रेड, ब्लैक और एक ग्रीन। तो रेड और ग्रीन और ब्लैक आपको पता है कौन कैसा किसका होता है। जो रेड वाला होता है फेस होता है, ब्लैक वाला अर्थिंग होता है और जो ग्रीन वाला है वो ग्राउंड होता है, जो कि आपके Heater जो भी है कनेक्टर इसकी बॉडी में लगा होता है। बाय चांस इसकी बॉडी में करंट आ जाए तो ग्रीन वाले से होकर वापसी आपके सर्किट बोर्ड जो सॉकेट है आपका बिजली का बोर्ड उसमें से होते हुए अर्थिंग में चला जाता है, ठीक है, जिससे आपको करंट का झटका नहीं लगता। देखिए यहाँ पर अटैच्ड है। उसके बाद इसमें से कनेक्ट होकर दोनों वायर यहाँ से ऐसे आता है, ठीक है। तो एक वायर आता है फेस का जो कि इसका ये स्विच है, ये देखेंगे स्विच है। इस स्विच में क्या खासियत है दोस्तों, देखिए ये स्विच इस तरह से बनाया गया हुआ है, इस तरह से डिजाइन किया गया हुआ है। ये देखिए जैसे हम पहला ऑन करेंगे तो हमारा फ़ैन ऑन हो जाएगा, ठीक है, हीट नहीं करेगा ये। अब दूसरा ऑन करेंगे तो दूसरा पहला एलिमेंट हमारा ऑन हो जाएगा और तीसरा ऑन करेंगे तो हमारा दूसरा एलिमेंट ऑन हो जाएगा। तो हमारा फ़ैन और प्लस दोनों एलिमेंट एक साथ जलेगा तो हीट करेगा, ठीक है। एक एलिमेंट हमारा एक हज़ार वाट का होता है और दूसरा भी एक हज़ार का होता है, दोनों मिला के दो हज़ार वाट का, ठीक है। और ये हमारा 230 वोल्टेज से लेकर 250 वोल्टेज तक आराम से चलता है और सिंगल फेज से चलने वाला होता है, ठीक है।
और ये ऑटो कट होता है, जैसे ही ओवर हीट होता है तो बंद भी हो जाता है। अब देखिए एक एक करके हम ऑन करते हैं तो बंद हो जाता है और बंद करते हैं तो एक एक बंद हो जाता है। लेकिन दोस्तों अगर हमें डायरेक्ट फैन नहीं, फैन के साथ मोटर भी चलाना है और Heater भी चलाना है, तो ऐसे दोनों को ऑन करेंगे तो देखिए फैन प्लस दूसरा एलिमेंट ऑन हो गया, बंद करेंगे तो बंद हो जाएगा। अगर हम चाहते हैं डायरेक्ट तीनों चले तो इस पर क्लिक करेंगे, बटन दबाएंगे तो हमारा तीनों चल जाएगा, फैन भी दोनों एलिमेंट भी। ये होता है। इसको चेक कैसे करते हैं तो सिंपल सा तरीका है। आपके पास यहाँ पर देखेंगे चार पॉइंट होता है इसके अंदर, ठीक है। तो पहला जो हमारा पावर सप्लाई आ रहा है फेस, ये नीचे वाले पॉइंट पे जाएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ से तीन पॉइंट आउट हो रहा है, तो पहला जो है ये पहला होता है, पहला हमारा फैन पे जाएगा, दूसरा एलिमेंट का पहला पार्ट पे जाएगा, मतलब दो एलिमेंट होता है तो पहला एलिमेंट और ये दूसरा एलिमेंट पे आउट होता है, ठीक है। ये आपको समझ में आ गया होगा। उसके बाद ये तो चला गया आपका, ये एलिमेंट में डायरेक्ट चला गया। अब दूसरा क्या हुआ, दूसरा वायर आता है इसमें से होते हुए, जो कि ये वाला हमारा यहाँ पर देखेंगे थर्मोस्टेट बना हुआ है। थर्मोस्टेट का क्या काम होता है, बाई चांस क्या होता है, ये मोटर घूम रहा है, पंखा घूम रहा है, Heater भी घूम, एलिमेंट में हमारा चालू है और ये रखा हुआ है कहीं पे, और बाई चांस इसका पंखा बंद हो गया, ठीक है, चलना, तब क्या होगा, ये ओवर हीट होगा। ओवर हीट होगा तो इसकी बॉडी वगैरह सब गर्म हो जाएगा। और आपके घर में टेबल पे, कुर्सी पे कहीं भी रखा है, बिस्तर पे, वैसे बिस्तर पे रखना नहीं चाहिए, कहीं रखा है तो गर्म होकर वो भी जल जाएगा, मतलब कि पूरी तरह से आग लग सकता है। तो इसलिए थर्मोस्टेट लगा होता है, जैसे कि आपने आयरन प्रेस में देखा होगा उसी तरह से। तो यहाँ पे स्प्रिंग है जो कि एलिमेंट है, यहाँ से हीट ऊपर आता है और इस पे हीट होता है। जैसे ही ये ज़्यादा हीट होता है तो यहाँ से connection काट देता है, connection काट देता है तो यहाँ से जो जा रहा है इधर ये कट हो जाता है, जिससे एलिमेंट बंद हो जाता है। फिर थोड़ा सा एलिमेंट ठंडा होता है, फिर ऑन हो जाता है। यही इसका रेगुलर काम करता रहता है। बाई चांस अगर पंखा बंद हो गया किसी कारणवश, पंखे का कॉइल फूट फूक गया, तार जल गया और हीट हो गया तो अपने आप बंद कर देगा। ये इसका काम है। अब यहाँ से जो आउट होकर जो एलिमेंट है ये हमारा एलिमेंट पे जाता है, जो वायर है यहाँ से हीट से थर्मोस्टेट से होकर डायरेक्ट एलिमेंट में जाता है। तो एक वायर हमारा यहाँ यहाँ से गया और दूसरा वायर जो कि यहाँ से गया। और रही बात फैन की, तो फैन डायरेक्ट होता है, एक वायर इधर से आया और फैन में चला गया, दूसरा वायर स्विच पे चला गया। थर्मोस्टेट पे फैन का वायर नहीं होता है।
और एलिमेंट आपके बारे में, आपको इसके बारे में पता ही होगा, ये पूरा एलिमेंट यहाँ से ऐसे घूम घूम कर बना होता है, दो पार्ट में होता है, फर्स्ट और सेकंड करके बनाया गया होता है। और जब इसको आप कवर करते हैं तो ध्यान रखिएगा कहीं से लीकेज नहीं होना चाहिए, नहीं तो क्या होगा, जब पंखा घूमेगा तो इसका हवा बाहर नहीं जाना चाहिए, बाहर जाएगा तो यहाँ से हवा नहीं आएगा तो हीट नहीं होगा। तो ये ध्यान रखना आपको, जो भी हवा है यहाँ से आना चाहिए यहाँ बराबर, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों कमी होने का कारण यही है, या तो स्विच ख़राब हो सकता है, या वायर जल सकता है, या थर्मोस्टेट ख़राब हो सकता है। ये आप चेक कर सकते हैं। थर्मोस्टेट चेक करना बहुत आसान है, मल्टीमीटर या सीरीज के बोर्ड से आप इन दोनों पॉइंट पे इस तरह से लगाएंगे तो लाइट जलेगा, मल्टीमीटर वैल्यू बताएगा तो ठीक है, नहीं बता रहा तो ख़राब है। उसी तरह से स्विच का एक पॉइंट यहाँ रखेंगे और एक पॉइंट यहाँ, अगर बीप कर रहा है तो ठीक है, नहीं तो ख़राब। इसी तरह से हम तीनों चेक कर सकते हैं। और एलिमेंट आपको पता ही है कैसे चेक करते हैं, सीरीज से चेक कर सकते हैं या जैसे भी। तो दोस्तों आशा करता हूँ ये video आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो इस video को प्यारा सा लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए और चैनल पर पहली बार हैं तो हमारे चैनल the Ravi technical को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं किसी अगले video में, जब तक के लिए धन्यवाद, बाय बाय दोस्तों।